Hello everyone, आज इस वीडियो में हम करेंगे class 7th, chapter number 2, operations and rational number, worksheet number 5, question number 1, divide 2 by 5 by minus 1 by 3, आपको क्या करना है, 2 by 5 को divide करना है, minus 1 by 3 से, तो यहां लिखेंगे 2 by 5, यह उन्हों बुला है, divide 2 by 5 by minus 1 by 3, मतला है, इस 2 by 5 को divide करना है, minus 1 by 3 से, ठीक है, first step में आप ऐसे लिखोगे, बीच में division का symbol डालोगे, ठीक है, अब आएगा 2 by 5, अभी जो division है, इसको जब आप multiple, देखो जब भी ऐसे होता है, कि division का symbol है, अभी आप इसको ऐसे तो cancel कर नहीं सकते, क्योंकि जब cancel करते हैं, तो बीच में multiply का symbol होना चाहिए, तो आप क्या करोगे, जब भी division हो, इस division को हमें किस symbol में convert करना, multiply में, और इससे next जो भी कुछ लिखा हुआ है, उसका हमें reciprocal करना है, मतलब उसका उल्टा कर देना, यहां minus 1 by 3 लिखा ह अब cancel होने के लिए तो कुछ नहीं है, 2 की table में 5 और 1 नहीं आते, 3 की table में 5 और 1 नहीं आते, तो इनको multiply कर दो, तो answer कितना हो जाएगा, minus 23006 divided by 51005, तो आपका answer बन जाएगा, minus 6 divided by 5, next है, second part, minus 7 by 4 and divided by 1 by 8, तो इसको लिखेंगे, minus 7 by 4 divided by 1 by 8, अब फिर हमें वही करना है, इस division को multiply में change करेंगे, और इसके बाद वाला, जो 1 by 8 है, उसका उल्टा कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, 8 by 1, अब 4 और 8, देखो, 4 की table में दोनों आते हैं, तो इनको cancel कर लेंगे, 4 ones are 4, 4 twos are 8, तो answer बन ज जाएगा, minus 14, next है third part, minus 10 by 1 by 5, तो हम इसको लिखेंगे, minus 10 and divided by 1 by 5, तो यहां से आजाएगा, minus 10, division को multiply में change करेंगे, 1 by 5 का उल्टा करेंगे, तो 5 by 1, तो answer बन जाएगा, minus 10 5050, अब उन में जाएगा, 1 लगाने की जरूरत नहीं है, वो बियस्से होता है, कि अब उन में 1 है, तो यहां से आजाएगा, minus 50, next है fourth part, 1 by 13 and divided by minus 2, ठीक है, अब मैं इस minus 2 को मैं लिख लेती हूँ, minus 2 by 1 लिख सकते हैं, 1 by 13, यह division multiply में change होगी, minus 2 by 1, minus को अपरे लगा के रखो, सिर्फ आप यह जो 2 by 1 है, इसका उल्टा कर देंगे तो हो जाएगा, 1 by 2, तो आपका answer बन जाए यहां पर यह number plus का, यह minus का, plus minus minus, 11001 और 132026, तो आपका answer आजएगा, minus 1 by 26, तो यहां पर आपका question number 1 हो गया, next हम करते है, question number 2, by taking x is equal to 3 by 4 and y is equal to minus 5 by 6, verify that x divided by y and y divided by x, यह both are not equal, अब आप यह देखो, मैं आपका बता हूँ, जब दुनों के बीच में plus होता था, देखो, x y है और यहां उल्टा है, y x है, जब दुनों के बीच में plus होता था, तो वो equal आते थे, मतलब commutative property hold करती थी, multiply आता था, तो भी commutative property hold करती थी, लेकिन जब minus आ जाए, यह division आ जाए, तो हमारी commutative property hold नहीं करती, इसमें क्या होता है, commutative कम होती है, x y हो और इदर उसका उल्टा y x हो, ठीक है, तो यहां पर यही कहना जा रहे हैं, कि हम पर commutative property hold नहीं करेगी, तो हम यहां पहले left hand side को solve करेंगे, x divided by y, और यहां पर हम right hand side को solve करेंगे, y divided by x, ठीक है, आप बीच में यहां पर एक line लगा लेना, तो यहां से आ जाएगा, x की जगे हम लिखेंगे, 3 divided by 4, division, और y की जगे हम लिखने है, minus 5 divided by 6, अब आप यहां से देखो, 3 by 4, divide को उटाओगे तो multiply आएगा, minus 5 by 6 का उल्टा कितना हो जाएगा, minus 6 by 5, minus को वहीं का वहीं लिखा रहा हैं, क्योंकि हमें multiply करने हैं बाद में, और 5 by 6 का उल्टा कर देंगे, तो 6 by 5, अब यहां से देखो, अगर कुछ cancel हो रहा हो तो, 224 और 236, और कुछ cancel नहीं होता, उपर यह वाला number plus का, यह minus का, प्लस, minus, minus, 3 और 3, 3, 3, 0, 9, 2, 5, 0, 10, तो left hand side का answer आता है, minus 9 divided by 10, अब right hand side को solve करेंगे, तो यहां से y की जगह हमें लिखना है, minus 5 divided by 6, division की जगह, division का symbol, और x की जगह replace करेंगे, 3 divided by 4, minus 5 by 6, division को multiplication में change करेंगे, 3 divided by 4 है, लेकिन जब हम इसका उल्टा कर दें, हमें पता जब division को multiply में change किया है, तो 3 by 4 का उल्टा होके आ जाएगा, 4 divided by 3, यह दुन्नों 2 की table में cancel हो रहे हैं, 2, 2, 0, 4, 2, 3, 0, 6, तो यहां से आ रहा है, minus 5, 2, 0, 10, and divided by 3, 3, 0, 9, तो अब आप यहां से देखके बताओ कि क्या हमारा answer से हमा रहे हैं, यहां minus 9 by 10 है, और यहां पर minus 10 by 9 है, उल्टा रहा है, तो हम कहां लिख देंगे, x divided by y is not equal to y divided by x, यह ही प्रूव करना था, आप लिख दोगे, hence verified, hence verified, तो यहां पर आपका question number 2 हो गया है, next हम करेंगे question number 3, देहां से देखना है question, the product of 2 rational number is minus 3 by 7, if one of the number is 5 by 21, find the other, देखो आप पहले से फस्ट लाइन को देखो, क्या लिखा उन्होंने, उन्होंने बोला है, the product of 2 rational number is minus 3 by 4, मतलब देखो, कोई 2 rational number है, एक यहां पर, एक यहां पर, उनको multiply करते हैं, तो कितना आता है, minus 3 by 7, तो मैं ऐसे लिख दू, first rational number, ठीक है, बस आप first लिख दे न, first, यह चलो, पूरा लिखना जाते हो, पूरा लिख दो, first rational number, multiply, second rational number, उनको multiply करके कितना आता है, minus 3 by 7, इसको धान से देखना है, क्योंकि हमें न, ऐसे कोई चीजों को रटना नहीं है, हमें उनको अच्छे से समझना है, the product of two rational numbers, तो एक rational number में पहले वाला यहां लिख दूँगी, दूसरे वाला है, यही कर रहे हैं, the product of, तो दोनों को multiply करते हैं, तो answer कितना आता है, minus 3 by 7, अब वो करें, if one of the number is 5 by 21, इन में से कोई सा एक भी चाहिए, तो आप पहले की जगह लिखत हो, या दूसरे की जगह है, तो वो करें, कोई एक तो है 5 by 21, तो मैं first की जगह replace कर देती हूँ, पहले वाला तो कितना है, 5 by 21, multiply की जगह multiply, अब रूने कहा, find the other, जो दूसरे है, वो आपको find करना है, तो आप मुझे तो नहीं पता है, यहाँ पर क्या है, अब आप यहाँ से देखो, मुझे find क्या करना है, इसकी भी value दी हुई है, इसकी भी value दी है, तो यहाँ से मुझे यह नहीं पता कि second rational number की value क्या है, तो मैं इसको यहाँ पर ऐसे लिखती हूँ, second rational number, यह आपका क्याएगा, minus 3 by 7, आप यह पता हूँ, यहाँ पर किसम है, multiply में है, तो जब मैं इसको यहाँ से देखो, आपने सिखा था, equal से left में plus है, तो उदर जाके minus, इधर कोई चीज माइनस sign के साथ है, तो उदर plus sign के साथ हो जाएगी, अब यह चीज यहाँ पर multiply में है, तो उदर जाके कहां हो जाएगी, divide में, तो हम यह लिख देंगे, divided by 5 by 21, ठीक है, यहाँ यह दोन्नों number multiply हो रहे थी, यह number multiply का था, तो उदर जाके क्या हो जाएगा, divide में, बस अब हम इसको solve करना है, minus 3 by 7, multiply में होगा, 5 by 21 का उल्टा कर देंगे, तो 21 by 5, cancel कर लो, 71007, 73021, तो answer आजाएगा, minus 33009, और 1 को 5 से multiply करेंगे, तो 5, तो आपका answer आजाएगा, minus 9 divided by 5, यह आपका third है, next है, fourth, with what number should we multiply, minus 36 by 35, so that the product be, minus 6 by 5, जैसी language लिखी गई है, हम उसी साब से question करते है, with what number, should we multiply, minus 36 by 35, minus 36 by 35, इसको किस number से multiply करेंगे, अब मुझे नहीं पता है, यहाँ पर क्या number लिखना है, ठीक है, ऐसे तो मुझे तो ऐसे, ऐसे तो नहीं पता कि किस चीस से multiply करनी है, so that the product, और जो इन दोनों का product हो, किसके equal हो जाए, minus 6 by 5, कि आपका जो answer अब कितना आजाए, minus 6 by 5, दोनों के multiply हो के, अब यहाँ पर मुझे नहीं बता, तो मैं यहाँ लिखूँँगे, let multiply by x, x का meaning यहीं देखो, आप यहाँ मैं सोचने कि आपने यह x क्या लिख लिख लिखूँगे, आप x, y, z, a, b, c, कुछ भी लिख सकते हो, x का meaning क्या होता है, हमने let किया है, और यह let लिखना मुझे लिखूँगे, let मतलब मैंने अपनी मर्जी से, अपनी तरफ से मान है उसको कि कुछ answer आएगा, वो कितना आएगा, x, तो मुझे अब किसकी value find करने है, इस x की value, चाहो तो आप box box को खल लिखते जाओ, चाहो तो यहाँ लिख लो, तो यहाँ पर मुझे नहीं पता है, इस x की जगह क्या आएगा, अब आप यह बताओ, यह 36 by 35, x के साथ multiply में ह हो रहा है, तो यह अगर मैं इसको equal से इतर लेके जाना चाहूं, देखो दो number multiply में है, पहला number दूसरा number, यहाँ पर यह multiply में है, तो यह जाकर कहाँ जाएगा, divide में, divide हो जाएगा, minus 36 by 35, ठीक है, तो यहाँ इसको solve कर लेंगे, minus 6 by 5, division multiplication में change हो जाएगा, minus हम उपर ही रखते है, ठीक है, सिर्फ जब division को multiplication में change किया है, तो 36 by 35 का उल्टा कर देंगे, तो 35 by 36 हो जाएगा, अब आप इसको cancel कर लो, 61006, 66036, 51005, 57035, तो आपका answer आजाएगा, यहाँ से देखो, minus minus हो जाएगे, plus, 1 को 7 से multiply किया, 7, 1 को 6 से multiply किया, 6, तो आपका answer आजाएगा, 7 divided by 6, तो यहाँ पर इस वीडियो में आपको question number 1, 2, 3, 4 करवाया है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, तो आप वीडियो को like करें, मेरे चैनल को subscribe करें, और अपने friends के साथ share जरू करें, thank you so much,